नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे YouTube चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, दिवाली का जो त्यौहार है पूरे पाँच दिन तक चलता है और धनतेरस दिवाली का जो पर्व है उसका पहला दिन है और इस दिन हर कोई अपनी सामर्थ्य के अनुसार खरीदारी ज़रूर करता है। धनतेरस खरीदारी के लिए बहुत ही शुभ माना जाता है। इस दिन कई लोग अपने घरों के लिए नया सामान भी खरीदते हैं। कहते हैं कि इससे नया सामान खरीदने से बहुत ही ज़्यादा शुभ माना गया है और जो भी खरीदारी की जाती है उस पर जो खर्चा किया जाता है उसका तेरह गुना हमें फल मिलता है और वह सामान बहुत ही लंबे अरसे तक चलता है, उसमें किसी भी प्रकार की खराबी नहीं आई है। फिर भी धनतेरस के दिन कुछ चीज़ों को ज़रूर खरीदना चाहिए। आमतौर पर माना जाता है कि इस दिन सोना, चांदी, जेवर आदि खरीदना चाहिए। तो ऐसी क्या ज़रूरी चीज़ें अब हर वर्ष तो ऐसे ज़रूरी नहीं कि आप जेवर खरीद पाएँ या फिर सोना चांदी खरीद पाएँ तो और हर किसी की जेब ये सब अलाउ भी नहीं करती है कि हर किसी का सामर्थ्य हो कि वह इतनी कीमती चीज़ें खरीद पाए। तो ऐसी क्या ज़रूरी चीज़ें हैं जिन्हें खरीदने से लक्ष्मी माँ प्रसन्न होती हैं? इस दिन आप छोटा सा ही सही, पहला मैं बता दूँ आपको, इसमें छोटा सा ही सही गणेश लक्ष्मी जी की बनी हुई एक छोटा सा एक सिक्का ले लें। ज़रूरी नहीं है कि वो बहुत भारी लें, एक दो ग्राम चांदी का आप उसे ले लें, क्योंकि चांदी जो है वो आज के दिन कुबेर की पूजा की जाती है, तो कुबेर को चांदी अत्यधिक प्रिय है और चांदी खरीदने से जीवन में शीतलता भी आती है और चांदी चंद्रमा का भी प्रतीक मानी जाती है। तो इसलिए आज के दिन यानी कि धनतेरस के दिन चांदी अवश्य ही खरीदनी चाहिए। अगर आप बहुत ज़्यादा मात्रा में नहीं खरीद सकते हैं तो कम से कम एक छोटा सा चांदी का सिक्का आप ज़रूर खरीद लें। आप चांदी का सिक्का ना खरीद पाएँ तो किसी भी धातु का कोई भी बर्तन आप ले सकते हैं, बस प्लास्टिक और कांच का बर्तन आप बिल्कुल ना खरीदें। चाहे अगर बर्तन भी आप बहुत बड़े या छोटे नहीं ले पा रहे हैं तो कभी-कभी होता है नहीं ले पाते हैं तो बेशक एक चम्मच ही क्यों ना खरीदें। तो इस दिन आपको बर्तन अवश्य ही खरीदना चाहिए। आप इन इस दिन आप चांदी का सिक्का या बर्तन में से कोई भी एक चीज़ ज़रूर खरीद लें। जो भी आपकी पॉकेट अलाउ अलाउ करे वो आप इस दिन ज़रूर ले लें। इस दिन व्यापारी जो हैं वो बही खाते बही खाते भी खरीदते हैं, उनकी पूजा करते हैं और उसी दिन से अपना जो लेखा जोखा का कार्य है वो शुरुआत करते हैं। इस दिन खील बताशे भी ज़रूर खरीदने चाहिए, इससे भी घर में बहुत ज़्यादा शुभता आती है। मिट्टी के दिए भी आप ज़रूर ले लें और शाम को आप तेरह दिए अवश्य जलाएं, क्योंकि धनतेरस है इसलिए आप तेरह दिए अवश्य जलाएं।
इस दिन आपको कौड़ी भी अवश्य खरीदनी चाहिए। अगर आप खरीद पाएँ, आपको कौड़ी मिल जाए तो आप थोड़ी बहुत कौड़ी ले आएँ, जैसे कि एक तीन, पाँच विषम संख्या में आप कौड़ी खरीद करके ले आएँ। कुछ लोग आज के दिन कुबेर यंत्र की भी स्थापना करते हैं तो आप कुबेर यंत्र भी खरीद करके ला सकते हैं। धनतेरस वाले दिन साबुत हल्दी की गांठ भी खरीदी जाती है। इस दिन नमक और सरसों के दाने भी आप ले सकते हैं। धनतेरस के दिन नई झाड़ू अवश्य खरीद करके लानी चाहिए। इसके विषय में, इसके महत्व के विषय में मैंने वीडियो पहले से ही डाली हुई है, आप वहाँ से देख सकते हैं। और एक और महत्वपूर्ण चीज़ है जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इसे तो हमें ज़रूर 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 ही खरीदना चाहिए धनतेरस के दिन। धनिए के बीज यानी कि साबुत धनिया हमें लेकर के आना है। आप जितना चाहे ला सकते हैं, चाहे तो उसमें से फिर घर में भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर पाँच रुपये का ले आए, दस के ले आए, या फिर आप जितना मात्रा में लाना चाहें उतना ला सकते हैं। माँ लक्ष्मी को धनिया अति प्रिय है। धनिया यानी कि धन धान्य। जिस घर में धनिया के बीज रहते हैं उस घर में धन धान्य की कभी भी कमी नहीं रहती है। अब जो आप धनिया लेकर के आएंगे, इसको आप दिवाली की रात को जब आप माँ लक्ष्मी की पूजा करेंगे तो उन्हें अर्पित करेंगे। अब उसमें से थोड़ा सा धनिया आप लेकर के सुबह को, अगले दिन सुबह को आप किसी गमले में या फिर अगर आपने कोई किचन गार्डन बनाया हुआ है, कुछ क्यारियाँ बनाई हुई है, तो वहाँ पर इसे रोप दें और प्रतिदिन इसे अच्छी प्रकार से सींचें। और जिस प्रकार का ये धनिया उगेगा उसी प्रकार से हमारा आने वाला साल जाएगा। तो इस प्रकार धनिया जो है, आप इस धनिया को जैसे हम नवरात्रों में ज्वारे बोते हैं, उसी प्रकार से दिवाली के बाद हम इस धनिया को बोते हैं और ये धनिया हमारे आने वाले समय को हमें बताता है। तो दोस्तों, यदि ये महत्वपूर्ण जानकारी आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय माता दी।